तो हेलो गाइस, कैसे आप लोग? Okay, so my name is Sanjeev Pandey और स्वागत है आप लोग का अपने प्यारे से चैनल में, खूबसूरत से चैनल में, JR Tutorials में। ओके, सो जैसा कि आपको पता है we have started the physics lecture. Okay, और फिजिक्स में हम लोग ने कई सारे टॉपिक कंप्लीट कर दिए हैं। सो, आज हम लोग सेम टॉपिक कंटिन्यू करने वाले हैं, that is UCM. तो अगर अभी तक आप लोग ने वो वाले वीडियो नहीं देखे हैं तो I will suggest you कि पहले पुराने वाले वीडियोस देख लीजिए, बाद में ये वीडियोस रेफर कीजिए तो बहुत ज्यादा अच्छा होगा। ओके, और लेक्चर नंबर थ्री जरूर देखिएगा, because वहां पे हम लोग ने सेंट्रीपिटल और सेंट्रीफ्यूगल की कहानी कवर की है, तो वो लेक्चर पहले देखिएगा, उसके बाद ये लेक्चर देखिएगा। ओके, चलो सो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। आज हम लोग देखने वाले हैं बैंक रोड की कहानी। ओके, हम लोग ने, अगर तुम लोग को याद होगा तो इसके पहले वाले लेक्चर में देखा था हॉरिजॉन्टल कर्व रोड, वहां पे कैसे सेंट्रीपिटल फोर्स एक्ट होता है, वहां पे कितनी मिनिमम वेलोसिटी होती है। आज हम लोग कहानी देखने वाले हैं बैंक रोड। ओके, अब बैंक रोड का एडवांटेज क्या है? बैंक रोड में तुम लोग without using the frictional force turn ले सकते हो, without using the frictional force turn ले सकते हो। हॉरिजॉन्टल कर्व रोड में ये चीज अलाउ नहीं था, हॉरिजॉन्टल कर्व रोड में तुमको ये चीज मिलेगा ही नहीं, वहां पे फ्रिक्शन बहुत कंपलसरी होगा। अगर तुमको याद होगा तो हम लोग ने वहां पे फॉर्मूला देखा था, v is equals to under root mu R G, where mu is nothing but, mu क्या था, that is mu R G. Mu is nothing but a coefficient of friction, R is nothing but a radius of that track and G is nothing but a acceleration due to gravity. Okay, तो वहां पे तुमको कंपलसरी फ्रिक्शन दिखेगा दिखेगा, बट आज हम लोग देखेंगे विदाउट फ्रिक्शन फोर्स हमको कैसे हेल्प मिलता है किसी गाड़ी में, लाइक किसी रोड पे टर्न होने के लिए। तो वो हमको हेल्प करता है बैंक रोड। वो हमको कौन हेल्प करता है? Bank road. Okay, देखो बैंक रोड का मतलब क्या होता है? बैंक रोड का मतलब होता है, the basic meaning of bank road is nothing but, मान लो कोई एक रोड है, उस रोड को हल्का सा उठा देना, मतलब उसका जो आउटर एज है वो आउटर एज को उठा देना as compare to inner edge. Okay, let us consider यहाँ पे एक बुक है। ओके, ये बुक कंसीडर करो, मान लो ये बुक है, तो ये बुक का ये हो गया इनर एज और ये हो गया आउटर एज। तो ये क्या किया मैंने, ये एज को उठा दिया, ये क्या किया, एज को उठा दिया, तो ये हो गया बैंक रोड। अब ये क्या हो गया, बैंक रोड। तो यहाँ पे हम लोग ने बनाया हुआ है, यहाँ पे देखो, मान लो ये रोड है, ये रोड को मैंने एक एंगल से उठा दिया, इसको हम लोग बोलते हैं बैंक्ड एंगल। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको हम लोग बोलते हैं बैंक्ड एंगल। ये है बैंक्ड एंगल। और एंगल ऑफ बैंकिंग भी कभी कभी इसको बोला जाता है, एंगल ऑफ बैंकिंग भी कभी कभी इसको बोला जाता है। ओके, सो अब क्या हुआ, यहाँ पे जो व्हीकल है वो व्हीकल है वो व्हीकल का उसके ऊपर कौन कौन से फोर्स एक्ट हो रहे हैं वो चीज समझने की कोशिश करो। देखो नीचे आ रहा है, that is mg, the weight of the vehicle, जो कि हमेशा नीचे ही डाउनवर्ड होगा, हमेशा। देखो वेट हमेशा नीचे ही आता है, ये याद रखना। ओके, और परपेंडिकुलर टू the surface, मैंने बताया था लास्ट टाइम भी बताया था कि हमेशा सरफेस को परपेंडिकुलर नॉर्मल रिएक्शन होगा। सरफेस ऐसा है तो परपेंडिकुलर ऐसा आएगा, याद रखना। तो ये चीज पे थोड़ा ध्यान देना। ओके, अब मान लो यहां पे तुम्हारा ये आ गया, अब इसको रिजॉल्व करते हैं, तो ये टीटा है तो ये भी टीटा होगा बाय ज्योमेट्री। अब जिसके साथ टीटा अटैच है that become your n cos theta, और जिसके साथ टीटा अटैच नहीं है that become your n sine theta. अब मान लो Towards centre, towards centre, देखो टुवर्ड्स सेंटर अब कौन सा फोर्स लग रहा है, that is N sine theta. मतलब अब मुझे सेंट्रीपिटल फोर्स कौन प्रोवाइड कर रहा है, अब मुझे सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड कर रहा है N sine theta. Okay, so यहां पे कितना मिनिमम वेलोसिटी चाहिए हमको टर्न लेने के लिए, सेफ टर्न लेने के लिए, वो हम लोग देखने वाले हैं आज। ओके चलो तो स्टार्ट करते हैं। अगर हम लोग देखने जाए तो मेरे को अंदर की तरफ कौन सा फोर्स लग रहा है, that is N sine theta. और एन साइन थीटा मुझे क्या प्रोवाइड करेगा, एन साइन थीटा मुझे प्रोवाइड करेगा द सेंट्रीपिटल फोर्स। तो I can say that M V square by R is equals to N sine theta, yes और no, that is N sine theta, क्योंकि ये मुझे सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड कर रहा है। तो सेंट्रीपिटल फोर्स क्या होता है, M V square by R is equals to N sine theta. अब यहां पे देखो, यहां पे वेट देखो, वेट किससे बैलेंस्ड हो रहा है, वेट बैलेंस्ड हो रहा है एन कॉस थीटा से, यस और नो। वेट किससे बैलेंस्ड हो रहा है, वेट बैलेंस्ड हो रहा है एन कॉस थीटा से। तो यहां पे मैं लिख सकता हूं mg is balanced by N cos theta, हाँ या ना। ओके, मान लो इसको इक्वेशन नंबर वन, मान लो इसको इक्वेशन नंबर टू। अब दोनों इक्वेशन को क्या करो, सिंपली डिवाइड कर दो। अब अगर दोनों इक्वेशन को हम लोग सिंपली डिवाइड कर देंगे तो देखो क्या हो जाएगा, m v square by R divide by m g is equals to, ऊपर देखो क्या आ जाएगा एन साइन थीटा, ऊपर क्या आ जाएगा एन साइन थीटा, नीचे क्या आ जाएगा एन कॉस थीटा। एन से एन गायब हो गया, मास से मास गायब हो गया, अब आर नीचे आ जाएगा, क्या मिलेगा मुझे देखो जरा, तो यहां मुझे मिलेगा v square by R G, और what is sine theta by cos theta, that is tan theta, nothing but tan theta. तो यहां से tan theta आ जाएगा। अब ये आर को यहां भेज दो तो क्या मिलेगा, v square is equals to R G tan theta, yes और नो। तो v क्या मिलेगा, v मिलेगा under root R G tan theta. This is the most safe velocity, this is the most safe velocity. देखो यहां पे, यहां पे अगर हम लोग देखेंगे ना तो यहां पे म्यू आया ही नहीं, यहां पे फ्रिक्शन की जरूरत है ही नहीं, यहां पे काम हो जा रहा है v is equals to under root R G tan theta से। मतलब यहां पे मुझे मेरा जो नॉर्मल रिएक्शन है ना वही हेल्प कर दे रहा है, वही मुझे सेफ टर्न लेने के लिए हेल्प कर दे रहा है। बात समझ आ रही है? This is the safe velocity, याद रखना, this is the safe velocity. Friction आएगा, कब आएगा, जब ये वेलोसिटी को मैं ब्रेक करूंगा, मतलब ये वेलोसिटी को अगर मैं तोड़ूंगा, मान लो मैं इससे तेज, इससे स्पीड कोई व्हीकल चला रहा हूं, या फिर मान लो इससे स्लो कोई व्हीकल चला रहा हूं, दोनों कंडीशन आएंगे। अगर इससे तेज रहा तो भी कंडीशन आएंगे और इससे स्लो रहा तो भी कंडीशन आएंगे। ओके, सो अगला जो है that is the condition. Okay, अगर इससे कंडीशन ज्यादा रहा तो क्या आएगा, अगर इससे स्पीड कम रही तो क्या आएगी, तो वो चीज पे हम लोग को डिस्कस करना है। ये चीज समझ में आ गया सबको? This is nothing but a safest velocity, that is v is equals to under root r g tan theta. देखो one of the important question है इस चैप्टर का, ओके, बोर्ड में आता है ये क्वेश्चन, तो one of the important chapter है, one of the important question है ये एक्चुअली। ओके, चाहिए तो स्टार मार्क कर दो इस चीज को। ओके चलो नेक्स्ट देखेंगे।
Next is the maximum condition. Okay, next is the maximum condition. अब मान लो, मान लो कोई गाड़ी है वो टर्न ले रही है, मान लो ये गाड़ी है, ये गाड़ी ऐसे टर्न ले रही है, ये गाड़ी ऐसे टर्न ले रही है। अब ये गाड़ी टर्न ले रही है, बहुत ज्यादा स्पीड से टर्न ले रही है, बहुत ज्यादा स्पीड से टर्न ले रही है। अगेन ये बुक का इस्तेमाल करते हैं, देखो ये गाड़ी है बहुत ज्यादा स्पीड से टर्न ले रही है, तो ये ऊपर की तरफ जाएगी, यस और नो, ये रोड के ऊपर की तरफ जाएगी। अब अगर ये रोड के ऊपर की तरफ जाएगी तो इसको टायर, वो जो टायर है वो उसको कहां खींचेगा, नीचे की तरफ, यस और नो। अब फ्रिक्शन फोर्स आएगा, अब इंट्रोड्यूस होगा फ्रिक्शन फोर्स, अब फ्रिक्शन फोर्स यहां पे इंट्रोड्यूस होगा। फ्रिक्शन फोर्स कहां लगेगा, टुवर्ड्स डाउनवर्ड। अगेन देखो n cos theta n sin theta हम लोग ने देख लिया, यहां पे आएगा n sin theta. Okay, यहां पे करेक्शन है, यहां पे आ जाएगा n sin theta, n sin theta, this is n sin theta, n sin theta. Okay, अब यहां पे देखो, यहां पे जो f है उसको भी मैं रिजॉल्व कर सकता हूं। अगर f रिजॉल्व करने जाऊं तो ये हो जाएगा मेरा f sin theta, ये हो जाएगा मेरा f sin theta, और f sin theta नहीं, that become f cos theta, वो f cos theta रहेगा यहां पे f cos theta, और नीचे की तरफ आएगा that is f sin theta, that is f sin theta. Okay, नीचे की तरफ आएगा that is f sin theta. Clear बात समझ में आ रही है? अब यहां पे देखो, अब यहां पे दो फोर्स आ गए, अब अंदर लगने वाले दो फोर्स है, मतलब अब मेरे को सेंट्रीपिटल कौन प्रोवाइड करेगा, अब मेरे को सेंट्रीपिटल प्रोवाइड करेगा n sin theta और f cos theta, दोनों के दोनों मेरे को क्या करेंगे, सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड करेंगे। तो यहां पे मैं लिख सकता हूं mv square by r is equals to, अब दोनों के ऐड होंगे तो ऐड होके क्या मिलेगा मेरे को, n sin theta is equal plus f cos theta, है ना। ओके, और यहां पे मेरे को क्या मिलेगा, देखो यहां पे क्या मिलेगा, यहां पे n cos theta balanced हो रहा है, n cos theta balanced हो रहा है, n cos theta किससे बैलेंस्ड हो रहा है, mg plus f sin theta से, तो mg plus f sin theta, हाँ या ना। अब मेरे को mg निकालना है, f sin theta को इधर भेज दो, तो देयरफॉर क्या मिलेगा, mg is equals to n cos theta minus f sin theta, हाँ या ना। अब मान लो इसको इक्वेशन नंबर वन दे दो, इसको इक्वेशन नंबर टू दे दो, दोनों को क्या करो, डिवाइड कर दो। जो काम हम लोग ने पहले किया था वही काम करना है, सेम चीज डिवीजन। ओके, अब दोनों को डिवाइड कर देंगे तो देखो यहीं पे काट देता हूं, यहां पे समझने की कोशिश करो, देखो मास से मास उड़ा दिया। ओके, क्या मिलेगा मेरे को, मेरे को मिलेगा v square by r g, हाँ या ना। ओके, अब यहां पे देखो n sine theta, n sine theta plus f cos theta divide by, यहां पे क्या आ जाएगा देखो n cos theta minus f sine theta, हाँ है ना एकदम। अब मेरे को पता है फ्रिक्शनल फोर्स, फ्रिक्शन फोर्स का फॉर्मूला क्या है, हम लोग ने पढ़ा है, अगर नहीं पढ़ा है तो यहाँ पे ध्यान दे देना, इलेवेंथ में है ये टॉपिक। ओके, मेरे को सजेस्ट करना ये चीज। तो F is equals to mu into N होता है, this is the friction force का फॉर्मूला। अगर नहीं पढ़ा है इलेवेंथ में तो बोलो, हम लोग इसके ऊपर वीडियो बना देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलो यहाँ पे सो जस्ट सब्स्टिट्यूट, हम लोग फ्रिक्शन फोर्स क्या है सब्स्टिट्यूट करेंगे, क्या मिलेगा देखो जरा, n sine theta प्लस हो जाएगा, एफ के जगह क्या आ जाएगा, म्यू एन कॉस थीटा, बराबर होल डिवाइड बाय सेम, यहां पे भी क्या हो जाएगा, N cos theta minus mu N sine theta, हाँ या ना। अब यहां पे देखो एन एन कॉमन आ रहा है, एन एन कॉमन आ रहा है, चारों एन बाहर निकल के कट जाएंगे एक दूसरे से, तो काट देते हैं इसको। तो ये एन को काट दिया, ये एन को काट दिया, ये एन को काट दिया, ये एन को काट दिया। अब यहां से क्या करो, यहां से डिवाइड कर दो सबको कॉस से, सबको कॉस से डिवाइड कर देंगे। क्यों डिवाइड कर देंगे, क्योंकि यहां पे मेरे को tan मिल जाएगा। कॉस से डिवाइड करेंगे तो क्या मिलेगा, tan मिलेगा। तो क्या मिलेगा मेरे को, v square by R G is equals to क्या मिलेगा, देखो सर यहां पे अगर मैं कॉस से डिवाइड करूंगा that become tan theta plus, यहां पे कॉस से डिवाइड करूंगा, कॉस से कॉस गायब हो जाएगा, क्या मिलेगा, म्यू, तो यहां पे आ जाएगा म्यू डिवाइड बाय, यहां पे क्या मिलेगा देखो जरा नीचे अगेन कॉस से डिवाइड कर दूंगा तो वन माइनस, यहां पे कॉस से डिवाइड कर दूंगा तो क्या मिलेगा, म्यू टैन थीटा, हाँ या ना। ओके, अब ये आरजी को उधर भेज दो तो क्या मिलेगा मेरे को, देयरफॉर v बराबर हो जाएगा under root R G in bracket, ये पूरा का पूरा ब्रैकेट यहां पे आ जाएगा, पूरा का पूरा ब्रैकेट यहां पे आ जाएगा। ये तुम्हारे लिए छोड़ देता हूं, ये तुमको समझ में आना चाहिए कि ये सारा का सारा जो ब्रैकेट है ये पूरा का पूरा ब्रैकेट यहां पे है, that is tan theta plus mu divide by one minus mu tan theta. This is the maximum condition. ये v max है, ये मैक्सिमम वेलोसिटी है, v max, ये मैक्सिमम वेलोसिटी है। जब हम लोग मैक्सिमम वेलोसिटी लेंगे तब गाड़ी ऊपर जाएगी, तब गाड़ी ऊपर जाएगी और तब मेरा फ्रिक्शनल फोर्स नीचे आएगा। अब अगर हम मिनिमम वेलोसिटी से चलूं, again same example same book consider करते हैं, मान लो ये बुक है, ये गाड़ी है, अब गाड़ी बहुत स्लो चल रही है, स्लो चल रही है तो वो रोड के नीचे फिसलेगी, यस और नो। अब अगर वो रोड के नीचे फिसलेगी तो क्या होगा, तो फ्रिक्शनल ऊपर लगेगा, यस और नो। तो फ्रिक्शन कहां लगेगा, तो फ्रिक्शन ऊपर लगेगा। देखो नेक्स्ट वाले इसमें यही है। ओके, अब कहानी देखो थोड़ी सी सेम कहानी है, लगभग सेम कहानी, बस कहानी क्या बन रही है कि ये गाड़ी नीचे आ रही है। क्यों? क्योंकि यहां पे मेरा जो वेलोसिटी है that is less than under root R G tan theta. Okay, वो लेस देन है आर जी टैन थीटा से, तभी अब वो नीचे आएगी तो फ्रिक्शन कहां लगेगा, फ्रिक्शन लगेगा ऊपर की तरफ। अगर वो नीचे आएगी तो फ्रिक्शन कहां लगेगा, ऊपर की तरफ। बात समझ में आ रहा है सबको? ओके, सेम डेरिवेशन है, सेम डेरिवेशन, बस फर्क क्या है यहां पे देखो, यहां पे एन साइन थीटा और एफ कॉस थीटा एक दूसरे को अपोज कर रहे हैं। एन साइन थीटा और एफ कॉस थीटा एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, अपोज कर रहे हैं। तो उस चीज पे ध्यान दो, उस चीज पे ध्यान दो। यहां पे क्या होगा, यहां पे होगा, यहां पे मेरा जो सेंट्रीपिटल फोर्स आएगा वो क्या आएगा, एमवी स्क्वायर बाय are बराबर हो जाएगा N sine theta minus F cos theta. ये याद रखना। ओके, यहां पे ये चीज ध्यान देना क्योंकि ये दोनों अपोज कर रहे हैं एक दूसरे को, ये दोनों अपोज कर रहे हैं एक दूसरे को। एमजी किससे बराबर मिलेगा, देखो एमजी कौन बैलेंस कर रहा है, अब एमजी को कौन बैलेंस कर रहा है, तो एमजी को दो फोर्स बैलेंस कर रहा है, एक तो एन कॉस थीटा हो गया और एक एफ का ही कंपोनेंट आ जाएगा। कौन सा component, that is F sine theta, that is F sine theta. वहां पे एफ साइन थीटा आ जाएगा तो क्या होगा, that is N cos theta plus F F sine theta, हाँ या ना? अब सेम चीज करना है, ओके, सेम चीज दोनों को डिवाइड करना है, डिवाइड करने के बाद कट करना है, एफ को सब्स्टिट्यूट करना है म्यू इंटू एन, एन को कॉमन लेना है, सारा चीज सेम है, ओके, सारा चीज सेम है। और सब सॉल्व करोगे तो हमको एक फॉर्मूला मिलेगा, and that formula is equals to V is equals to under root R G divide by, देखो ये फॉर्मूले में और ये फॉर्मूले में डिफरेंस देखो, यहां पे क्या आ रहा है tan थीटा प्लस म्यू, क्या आ रहा है tan थीटा प्लस म्यू आ रहा है, वहां पे क्या आएगा, वहां पे माइनस आएगा। ओके, सो नेक्स्ट कहानी क्या हो जाएगी, यहां पे माइनस हो जाएगा, तो mu minus tan theta plus, अब यहां पे देखो यहां पे क्या हो जाएगा, यहां पे डिनोमिनेटर में क्या है माइनस है, one minus mu tan theta, वहां पे प्लस हो जाएगा, क्या हो जाएगा one plus mu tan theta. Okay, यहां पे this is a minimum velocity, ये वी मिनिमम है, ये वी मिनिमम है, मिक्स नहीं है, मिनिमम मिनिमम है ये। ओके, ये कब लगता है, जब गाड़ी मेरी इससे स्पीड से कम हो, under root R G tan theta से कम हो। इसलिए तुम लोगों ने देखा रहेगा जब कभी भी रेसिंग ट्रैक होता है ना, जो लाइक फार्मूला वन के लिए हो गया या फिर कोई भी रेसिंग ट्रैक हो गया जहां पे बहुत स्पीड होता है, वहां पे क्या होता है, जो आउटर एज होता है टर्निंग पे, स्पेशली टर्निंग पे, स्पेशली टर्निंग पे क्या होता है, मान लो यहां पे ये बुक है तो जहां पे टर्न हो रहा होगा ना वहां पे वो रोड को सीधा नहीं रखते, रोड को थोड़ा सा बेंड कर देते हैं, थोड़ा सा इंक्लाइंड कर देते हैं। क्यों? क्योंकि वहां पे मेरे को अच्छा स्पीड मिले। क्या मिले मेरे को? अच्छा सा स्पीड मिले। बात समझ में आ रहा है? विदाउट लाइक मैं अपने विदाउट स्पीड को डिक्रीज किए मैं एक मस्त टर्न ले सकूं, एकदम मक्खन वाला टर्न ले सकूं। ओके, इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, बैंक रोड यूज करते हैं। So this is nothing but example of UCM, ये भी एक एग्जांपल है यूसीएम का। क्लियर, बात समझ में आ गई? ओके, बैंक रोड देखना है विदाउट फ्रिक्शन, फिर देखना है मिनिमम और मैक्सिमम कंडीशन। देखो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये एग्जाम के लिए, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्लियर, बात समझ में आ गई? ओके, सो धीरे धीरे हम यूसीएम कंप्लीट कर रहे हैं। यूसीएम में खाली एक ही टॉपिक बचा हुआ है, that is nothing but a vertical circular motion. थोड़ा सा लेंथी टॉपिक है, सो हम लोग ट्राई करेंगे वो जल्दी से जल्दी खत्म करने को। उसके बाद हम लोग स्टार्ट कर देंगे हमारा rotational motion. Okay, rotational dynamics मैंने बताया था, circular motion, rotational motion, rolling motion. तो यहां पे हम सर्कुलर मोशन खत्म करके हम रोटेशनल मोशन की तरफ बढ़ जाएंगे। ओके, क्लियर, बात समझ में आ रही है? ओके, सो अगर तुम लोगों को कुछ भी डाउट आ रहा है, कोई भी टॉपिक क्लियर नहीं हो पा रहा है, अगर कुछ भी पॉइंट, अगर वीडियो देखते दौरान कुछ भी ऐसा पॉइंट है जो समझ में नहीं आ रहा है, तो उसी टाइम कमेंट कर लो, पूछ लो, हम लोग डायरेक्टली कांटेक्ट में आ सकते हैं। ओके, क्लियर, बात समझ में आ रही है सबको? सो अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो लाइक करना है, ओके, वीडियो शेयर करना है, देखो शेयरिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, और अगर तुम लोग नए हो, फर्स्ट टाइम देख रहे हो, तो सब्सक्राइब करना मत भूलो। ओके, तो वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब कर लो। ओके, तुमको पता है कि लाइक ट्वेल्थ चालू हो गया Jrtutorials पे, सो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। ओके, चलो बहुत बढ़िया। सो आज का लेक्चर यहीं पे एंड करते हैं, आज के लिए बस इतना ही। That's it for today, thank you so much.